नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर पर्व मितल आपका और्थोपेडिक्स और स्पोर्स इंजरी स्पेशलिस्ट आज आपसे बात करूंगा कि कि इंटर्नल डेरेंजमेंट ऑफ नी क्या होता है या आम भाशा में तो भुटने की घुम चोट क्या होती है उसकी क्या इंपोर्टेंस मैं तो दोस्तों हमारे पास कई ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो की खेलते समय या काम करते समय जिनका की पैल मुड़ गया होता है या मोच और उनको जनरल ओरthopedic Surgeon हैं ने treatment कि एक आधिया होता है, एक स्रेट होता है, जिसमें कि सब कुछ normal होता है, कोई fracture नहीं होता है, मगर एक महिने तक उनको दर्ध में आराम नहीं मिलता है या उनके घुटने में लौकिंग होती है, काई patients में हमने यह पाहता है, कि जब हमने उनका dedicated sports injury examination या screening किया तो उसमें हमें कोई major problem नजर आई है जैसे कि ligament injury या meniscus injury जो की miss हो जाती है एक general practitioner द्वारा तो दोस्तों अगर आपके पैर में मोच आई है और आपको महिने भर से गुटने में दर्द है या पैर में लचक आ रही है या फिर आपका भुटना lock हो जाता है तो तुरंत आपको एक dedicated sports surgeon के साथ appointment book करना चाहिए जो की clinically examine करके ये बता पाएगा कि आपके पैर में कोई major problem तो नहीं है और उसी के तहट आगे MRI कराके इसका treatment किया जाएगा दोस्तों अगर आप गुटने की sports related injuries जैसे की ACL ligament या meniscus इनको miss कर देते हैं या फिर इनकी injury के साथ अपना चलना फिरना करते रहते हैं तो कई patients में देखा गया है कि गुटने में काफी जादा damage हो जाता है और आपका गुटना बहुत जल्दी age करने लगता है और आपके गुटने में osteoarthritis डेवलप हो जाता है इसलिए जरूरी है कि अगर आपको ऐसे कोई भी लक्षण है तो अपने dedicated sports injury specialist के साथ दुरंत appointment book करें धन्यवाद